नमस्कार सभी लोगों को, स्वागत है आप लोगों का Jssc Education पर। हम पढ़ रहे हैं Current Affairs, जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो JPSC की परीक्षाओं में ज़्यादा आने वाले हैं। हम इसका कर रहे हैं superfast revision, और इसके साथ साथ हम इसका वन लाइनर अप्रोच रखेंगे, जो कि 7th JPSC exam के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखेगा। साथ ही आप हमारे ऐप को डाउनलोड करके वहाँ से अन्य जानकारियाँ जो है प्राप्त कर सकते हैं, फुल कोर्स की जानकारी ले सकते हैं, इंडिविजुअल कोर्सेज के बारे में जान सकते हैं। टेस्ट सीरीज़ भी हमारा लॉन्च है, वो सब भी आप देख सकते हैं। तो आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो ये है कि प्रोडक्ट क्वालिटी इंडेक्स 2020 में कौन सी कंपनी सबसे ऊपर रही थी? तो एप्पल कंपनी ऐसे भी ऊपर रहती है, आप जानते हैं कि मोबाइल में एप्पल का सबसे ज़्यादा वैल्यू दिया जाता है, तो प्रोडक्ट क्वालिटी इंडेक्स में भी सबसे ऊपर एप्पल ही रही है। कैरेट 2020 करके एक नौसैनिक अभ्यास हुआ है, वो कौन से देश के बीच में हुआ है? तो अमेरिका और बांग्लादेश के बीच में हुआ है। तो आप ध्यान रखेंगे कैरेट 20 अमेरिका और बांग्लादेश के बीच में। ब-, भारतीय टीम के बल्लेबाज हैं के एल राहुल, इनको एकलव्य पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया है किस राज्य ने? तो ये राज्य है कर्नाटक। कर्नाटक ने के एल राहुल को पुरस्कार दिया है, जो एकलव्य पुरस्कार 2020 है। भारत में आयकर में 100% छूट पाने वाली पहली कंपनी कौन सी बन गई है? वो है मिक रेडवुड। आप ध्यान रखेंगे इसको 100% आयकर में छूट दी गई है। इनमें से कौन आईपीएल के लगातार 6 सीजन में 500 से ज़्यादा रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए हैं? तो ये हैं डेविड वार्नर। इन-, इन्होंने लगातार 6 सीजन में 500 से ज़्यादा रन बनाए। देश का पहला ई संसाधन केंद्र न्याय कौशल का उद्घाटन कहाँ किया गया है? इसका आंसर है नागपुर। सौर ऊर्जा से चलने वाली देश की पहली मिनी ट्रेन किस राज्य में प्रारंभ की गई है? इसका उत्तर होगा केरल। किस राज्य ने स्वामी आत्मानंद सरकारी अंग्रेजी माध्यम विद्यालय योजना प्रारंभ की है? इसका उत्तर होगा छत्तीसगढ़। इफ्को की ई कॉमर्स इकाई इफ्को बाजार में किसानों की ज़रूरतें पूरी करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो इफ्को का समझौता आप मान के अगर याद रखना है तो इफ्को का समझौता इफ्को खाद बनाती है, एसबीआई योनो कृषि ऐप के साथ हुआ है। Grandparents bag of stories ये बुक लिखा गया है किसके द्वारा? सुधा मूर्ति के द्वारा।
आईटीएफ महिला टेनिस टूर्नामेंट 2020 का खिताब जो विजेता है ऋतुजा भोसले किस राज्य की रहने वाली है? ये महाराष्ट्र की रहने वाली है। निम्न में से कौन सा देश ताइवान को सशस्त्र ड्रोन देगा? तो ये अमेरिका। आप जानते हैं चीन के चीन के बगल में ही है ताइवान, और यहाँ पर जैसे चीन है तो यहाँ पर है ताइवान। ताइवान को ही अमेरिका यहाँ से सप्लाई करेगा सशस्त्र ड्रोन। तेलंगाना सरकार द्वारा प्रारंभ किए गए रायथु वेदिका योजना का संबंध किससे है? तो ये किसानों से है। नेशन ब्रांड इंडेक्स 2020 में शीर्ष पर कौन सा देश रहा है? तो ये जर्मनी है। किस राज्य में सतलुज नदी पर 210 मेगावाट पनबिजली परियोजना के लिए 1810 करोड़ के निवेश को मंजूरी प्रदान की गई है? यह है हिमाचल प्रदेश। 2019-20 के लिए श्रेष्ठ हॉकी इंडिया सदस्य पुरस्कार किसे दिया गया है? तो यह है हॉकी मिजोरम को। हाल ही में टेनिस खेल में 1000 मैच जीतने वाले चौथे खिलाड़ी कौन बन गए हैं? यह है राफेल नडाल। राफेल नडाल ने लगातार लगातार नहीं, माने इन, मतलब इन्होंने 1000 मैच जीते हैं। प्लास्टिक लाओ मास्क ले जाओ पहल किस शहर में प्रारंभ की गई है? यह देहरादून में। कॉफ़ी विद सीएम कार्यक्रम किस राज्य ने प्रारंभ किया है? यह है गोवा। हमारे राष्ट्रीय क्रिकेट टीम का नया किट स्पॉन्सर कौन है? यह है एमपीएल। कानून बनाकर मास्क को अनिवार्य करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? यह है राजस्थान। अलायंस एयर की पहली महिला सीईओ कौन बनी है? यह है हरप्रीत सिंह। विश्व शाकाहारी दिवस कब मनाया जाता है? एक नवंबर। हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने किस बैंक पर एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगा दिया है? यह है पंजाब नेशनल बैंक। सौमित्र चैटर्जी का हाल ही में निधन हो गया। वह कौन थे? वो अभिनेता थे। निम्न में से किस राज्य ने फर्जी जाति प्रमाण पत्र बनाने वाले सभी कर्मचारियों को बर्खास्त करने का निर्देश दिया है? इसका उत्तर है छत्तीसगढ़।
द अल्टीमेट गोल पुस्तक के लेखक कौन है? उत्तर है विक्रम सूद। विवाद से विश्वास योजना का संबंध किससे है? इसका उत्तर है आयकर। टी ट्वेंटी क्रिकेट में हज़ार छक्के लगाने वाले पहले क्रिकेटर कौन बने? उत्तर है क्रिस गेल। किस खिलाड़ी ने मास्टर्स गोल्फ टूर्नामेंट 2020 का खिताब जीता है? इसका उत्तर है डस्टिन जॉनसन। हाल ही में किस देश के तैराक साइना जैक पर अनजाने में डोपिंग का दोषी पाए जाने के कारण दो वर्ष का प्रतिबंध लगाया गया? ये ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करती हैं, नाम है शाइना जैक। भारत ने कोविड 19 आसियान रिस्पांस फंड में कितनी वित्तीय सहायता दी है? इसका उत्तर है वन मिलियन डॉलर। संयुक्त अरब अमीरात ने विदेशी पेशेवरों के लिए गोल्डन वीज़ा जारी करने की घोषणा की है। इसकी कितनी अवधि होगी? तो इसकी अवधि दस वर्ष की होगी। जंगली हाथियों के बचाव के लिए किस राज्य ने एंटी इलेक्ट्रोक्यूशन सेल गठन करने की योजना बनाई है? पश्चिम बंगाल ने। मुंबई पोर्ट ट्रस्ट का नया अध्यक्ष कौन बना है? इसका उत्तर है राजीव जलोटा। फ्रेशली कंपनी का अधिग्रहण किसके द्वारा किया गया है? उत्तर है नेस्ले। यूनेस्को द्वारा किस राज्य में स्थित पन्ना टाइगर रिजर्व को बायोस्फीयर रिजर्व का दर्जा प्रदान किया गया है? तो पन्ना टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में। शॉन कॉनरी का हाल में ही निधन हो गया। वह कौन थे? ये अभिनेता थे। चौदहवें एशियाई फिल्म पुरस्कारों में किस भारतीय फिल्म को बेस्ट ओरिजिनल स्कोर का पुरस्कार प्रदान किया गया है? उत्तर है गली बॉय। मुख्यमंत्री ग्रामीण सड़क विक्रेता योजना किस राज्य में प्रारंभ की गई है? उत्तर है मध्य प्रदेश में। निम्न में से किस स्थान पर बाल दिवस 2020 के अवसर पर बच्चों के लिए दुनिया में अपनी तरह का पहला ट्राम पुस्तकालय प्रारंभ किया गया? उत्तर है कोलकाता में। हाल ही में Atal innovation mission serious innovation programme के अंतर्गत भारत और किस देश के विद्यार्थियों के लिए 14 दिवसीय वर्चुअल कार्यक्रम आयोजित किया गया है? इसका उत्तर है रूस।
निम्न में से किस मंत्रालय ने दिवाली के अवसर पर लोकल फॉर दिवाली नाम का विशेष अभियान चलाया? इसका उत्तर है केंद्रीय वस्त्र मंत्रालय ने। हाल ही में भारत ने किस अफ्रीकी देश को 50 मीट्रिक टन खाद्य सहायता प्रदान की है? उत्तर है जिबूती। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी स्पेसएक्स द्वारा नासा के चार अंतरिक्ष यात्रियों को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर भेजा गया। इनमें तीन अमेरिकी के अतिरिक्त एक और किस देश के अंतरिक्ष यात्री हैं? उत्तर है जापान के। Chief marketing officer of the year 2020 किसी से नाम से किसको सम्मानित किया गया? तो राजेश गोयंका को। भारत का पहला टायर पार्क किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? उत्तर है पश्चिम बंगाल। भारत के किस स्थान से quick reaction surface to air missile system का सफल परीक्षण किया गया? आंसर है उड़ीसा के बालासोर तट से। निम्न में से कौन सी कंपनी वन मोर थिंग नामक वर्चुअल कार्यक्रम आयोजित करेगी? आंसर है एप्पल। आईआरसीटीसी द्वारा भारत दर्शन यात्रा प्रारंभ किए जाने की क्या तिथि है? इसको 12 दिसंबर 2020 से भारत दर्शन प्रारंभ किया गया है। राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस 2020 के अवसर पर प्रधानमंत्री मोदी जी ने किस स्थान पर राष्ट्रीय आयुर्वेद संस्थान का उद्घाटन किया? इसका उत्तर है जयपुर। हमारे किस पड़ोसी देश ने सेवानिवृत्त सैन्य कर्मियों को सहायता प्रदान करने वाला एक नया कानून पारित किया है? उत्तर है चीन। हाल ही में किस देश ने दुनिया के पहले सिक्स जी एक्सपेरिमेंटल उपग्रह को अंतरिक्ष में भेजा? उत्तर है चीन। निम्न में से किस शहर में दूसरे विश्व स्वास्थ्य एक्सपो का आयोजन किया गया? उत्तर है वुहान। याद रखेंगे कोरोना का ये एपिक सेंटर था, इसलिए याद रखेंगे क्वेश्चन यहाँ से आएगा। सेकंड विश्व स्वास्थ्य एक्सपो। I am no मसीहा किसकी आत्मकथा है? तो सोनू सूद की आत्मकथा है। बोस्कियाना किसके जीवन पर लिखी गई पुस्तक है? उत्तर है गुलजार। संयुक्त राष्ट्र ने अपने हालिया बयान में किस देश में 9 मिलियन लोगों के विस्थापन का खतरा बताया है? इसका आंसर है यूथोपिया।
किस राज्य ने सरना आदिवासियों को एक अलग धर्म के तौर पर शामिल करने के लिए सरना संहिता पर एक प्रस्ताव पारित किया है? इसका उत्तर है झारखंड। निम्न में से किसे अमेरिकी रक्षा सचिव का नया चीफ ऑफ स्टाफ नियुक्त किया गया है? आंसर है काश पटेल। भारतीय रिजर्व बैंक ने अपना मल्टीमीडिया जन जागरूकता अभियान आरबीआई कहता है कितनी भाषा में लॉन्च किया है? आंसर है चौदह। निम्न में से किस राज्य ने राज्य में देश में सबसे लंबे single lane motorable suspension bridge का उद्घाटन किया गया है? आंसर है उत्तराखंड। हाल में ही सुदर्शन रत्न रतन का कोविड नाइन्टीन से निधन हो गया। ये कौन थे? ये फिल्म निर्माता थे। हाल ही में किस राज्य में भारत की पहली सौर आधारित एकीकृत बहुग्राम जलापूर्ति परियोजना प्रारंभ की गई है? इसका आंसर है अरुणाचल प्रदेश। पेट्रोनेट एलएनजी का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? उत्तर है अक्षय कुमार सिंह को। भारत ऑस्ट्रेलिया जल केंद्र समझौते में भारत का नेतृत्व किसने किया? आंसर है आईआईटी गुवाहाटी ने। आईपीएल 2020 के फाइनल में किस खिलाड़ी को प्लेयर ऑफ द मैच घोषित किया गया था? उत्तर है ट्रेंट बोल्ट को। भारतीय नौसेना द्वारा किस स्थान पर पांचवीं स्कॉर्पियन पनडुब्बी वागिर लॉन्च किया गया? आंसर है मुंबई के मझगांव डॉक से। विवादित क्षेत्र नागोर्नो काराबाख में सैन्य संघर्ष को समाप्त करने के लिए तीन देशों के मध्य एक शांति समझौते पर हस्ताक्षर हुआ। इनमें कौन देश शामिल है? इसमें रूस, आर्मेनिया और अजरबैजान। आईपीएल 2020 के फाइनल में किस खिलाड़ी को game changer of the match का अवार्ड दिया गया है? इसका आंसर है रोहित शर्मा। किस देश के राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी ने गांधी जी की एक सौ इक्यावनवीं जयंती को चिन्हित करने के लिए उन पर एक विशेष सचित्र संकलन जारी किया है? इसका उत्तर है नेपाल। पिछले 120 वर्षों में पहली बार किस देश में 500 मीटर ऊंचा प्रवाल भित्ति खोजा गया है? इसका उत्तर है ऑस्ट्रेलिया। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार किस तिथि से सभी चार पहिया वाहनों के लिए फास्टैग अनिवार्य कर दिया गया है? इसका उत्तर है एक जनवरी 2021 से।
टेनिस का पेरिस मास्टर्स 2020 का खिताब किसने जीता? इसका उत्तर है Daniil Medvedev. Virtual global investor round table VGIR 2020 सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की? उत्तर है नरेंद्र मोदी। किस राज्य ने मछुआरों की आजीविका में सुधार के लिए परिवर्तनम योजना प्रारंभ किया है? आंसर है केरल। हाल ही में जहाज रानी मंत्रालय का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? इसका नाम हो गया है ministry of port shipping and waterways. आप ध्यान रखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जहाज रानी मंत्रालय का नाम अब से होगा ministry of port shipping and waterways. हाल ही में किस राज्य के तेजपुर लीची को जीआई टैग प्रदान करने की घोषणा की गई है? आंसर है असम। किस राज्य ने उद्योगों को आकर्षित करने के लिए बिजली शुल्क में 20 साल की छूट देने की घोषणा की है? आंसर है हरियाणा। बुल स्ट्राइक क्या है? बुल स्ट्राइक एक सैन्य अभ्यास है। निम्न में से किस राज्य ने स्पंज आयरन तथा स्टील क्षेत्र में निवेश के लिए नई औद्योगिक नीति पेश की है? इसका आंसर है छत्तीसगढ़। भारतीय मूल की प्रियंका राधाकृष्णन किस देश में मंत्री बनाई गई है? इसका उत्तर है न्यूजीलैंड। हाल ही में किस राज्य ने गरीब परिवारों तथा सरकारी कार्यालयों के लिए मुफ्त इंटरनेट की पहली परियोजना लॉन्च की है? आंसर है केरल। भारतीय मुक्केबाज अमित पंघाल तथा संजीत ने किस देश में संपन्न एलेक्सिस वेस्टाइन इंटरनेशनल मुक्केबाजी टूर्नामेंट में स्वर्ण पदक जीता था? आंसर है फ्रांस। मालाबार नौसैनिक अभ्यास भारत और तीन अन्य देशों के बीच में संपन्न हुआ। इनमें कौन कौन से देश शामिल थे? आंसर है अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया। निम्न में से कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश राजस्थान के बाद पटाखों पर प्रतिबंध लगाने वाला दूसरा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश बन गया है? इसका उत्तर है दिल्ली। किस राज्य सरकार ने नाबार्ड के साथ खुद का मिल्क पाउडर कारखाना स्थापित करने के लिए समझौता किया है? आंसर है केरल।
केरल के किस शहर में प्रसाद योजना के तहत टूरिस्ट फैसिलिटेशन सेंटर सुविधा का उद्घाटन किया गया? आंसर है गुरुवायूर। झारखंड में कहाँ किया गया है प्रसाद योजना के तहत, आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। फ्रांस से तीन राफेल विमानों की दूसरी खेप 4 नवंबर 2020 को कहाँ उतारी गई? यह है गुजरात के जामनगर में। एशियाई विकास बैंक ने किस राज्य के बिजली वितरण नेटवर्क को अपग्रेड करने तथा बेहतर बनाने के लिए 132 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? यह है मेघालय। हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री सतीश प्रसाद सिंह का निधन हो गया? इसका उत्तर है बिहार। 2 नवंबर 2020 को केंद्र सरकार ने वायु गुणवत्ता सुधारने की दिशा में काम करने के लिए कितनी राशि की पहली किस्त जारी की है? इसका उत्तर है 2200 करोड़ रुपए। निम्न में से किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने चीनी पटाखों के आयात या बिक्री को दंडनीय अपराध घोषित किया है? इसका उत्तर है हरियाणा। निम्न में से किस राज्य ने फोर्टिफाइड चावल के वितरण की योजना लॉन्च की है? आंसर है छत्तीसगढ़। निम्न में से किन आईआईटी ने कोविड 19 के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए कोविड गेम बनाया है? आईआईटी मद्रास। ओएनजीसी विदेश लिमिटेड के एमडी और सीईओ कौन बने हैं? आंसर है ए के गुप्ता। निम्न में से कौन सा देश नवंबर 2020 में पेरिस जलवायु समझौते से आधिकारिक रूप से बाहर हो गया? आंसर है अमेरिका। तो आज की Current Affairs की सीरीज में बस इतना ही। Thank you for watching. Keep learning and always stay motivated. You can contact me on these numbers. Thank you.